मुंबई पर 2008 आतंकी हमले का साजिशकर्ता और लश्कर तोयबा का कमांडर Zaki-ur-Rehman Lakhvi फ़िलहाल पाकिस्तान की जेल में ही रहेगा। पाकिस्तान के Supreme Court ने बुधवार को Zaki-ur-Rehman Lakhvi की हिरासत निलंबित करने के इस्लामाबाद High Court के आदेश को पलट दिया। इस फैसले के बाद लखवी को अब हिरासत में रखा जाएगा। Supreme Court का कहना है कि High Court ने फैसला जल्दबाजी में लिया। फैसले के बाद बीजेपी सहित तमाम राजनीतिक दलों ने एक सुर में फैसले का स्वागत किया।
पाकिस्तान की नीति ही हमेशा दोहरे मापदंड की रही है जहां तक आतंकवाद का सवाल है। और हम मानते हैं कि वहां पर जैसे पेशावर में जो हुआ और भारतीयों को दुख हुआ और सबने दुख भी प्रकट किया, लेकिन ऐसे मापदंड नहीं हो सकते कि जो आतंकवाद आतंकवादी घटिया गतिविधियां करते हैं भारत के खिलाफ, भारतीयों के खिलाफ, उनके तरफ एक अलग रुख हो। तो इससे प्रश्न उठते ही हैं। हम तो चाहेंगे कि छब्बीस ग्यारह पे कार्रवाई जो है वो दिखाए। अभी तक कम से कम विश्वास नहीं होता कि वहां सीरियसली कार्रवाई हो रही है।
फैसले के बाद मुंबई हमले के केस से जुड़े सरकारी वकील और सुरक्षा जानकारों ने साफ किया कि लखवी के खिलाफ कार्रवाई करके पाकिस्तान के पास एक मौका भी है कि वह आतंकवाद के खिलाफ अपनी नीयत पाक साफ जता सके।
पाकिस्तान ने सख्त कदम उठाए, मैं मानता हूं कि बहुत अच्छी बात उन्होंने की, लेकिन उन्हें बहुत केयरफुल रहना होगा और छोटे से कारण के लिए कहीं ऐसी हरकत न हो कि वापस लखवी जमानत पर उसकी रिहाई हो।
इसको एक प्रकार से हम स्वागत करना चाहिए, परंतु साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि it is to be cautiously welcomed. उन्होंने पिछले 10-12 साल से इन्हीं गुटों को समर्थन भी दिया है, खास लश्कर तैयबा और जमात उद-दावा। तो मैं ये कहूँगा कि एक प्रकार से लखवी का जो केस है ये एक टेस्ट केस बन गया है कि पाकिस्तान की जो विश्वसनीयता है दहशतगर्दी के संदर्भ में वो कितना इसको लागू कर पाएंगे, जो कहते हैं कि can they walk the talk.
देर आए दुरुस्त आए, पाकिस्तानी Supreme Court के फैसले से तो यही बात साबित होती लग रही है। गौरतलब है कि पहले लखवी ने अपनी हिरासत खत्म करने की मांग की थी। उसे सार्वजनिक व्यवस्था बहाली अध्यादेश के तहत हिरासत में लिया गया था। High Court के आदेश के एक दिन बाद लखवी को एक पुराने अपहरण के मामले में दो दिन की न्यायिक हिरासत में भी भेजा गया था। इस्लामाबाद की आतंकवाद निरोधी अदालत के जज ने मुंबई हमले के मामले में लखवी के खिलाफ सबूतों की कमी का हवाला देते हुए 18 दिसंबर को जमानत दी थी। लखवी उन सात आतंकियों में शामिल है जिन पर 26 ग्यारह मुंबई हमले की साजिश करने का आरोप है। मुंबई हमले के दौरान लखवी लश्कर तैयबा का संचालन प्रमुख था। News night desk, DD News.